Hello friends, welcome to MathsAffinity. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बीएससी सेकेंड ईयर का एक बहुत important chapter linear partial differential equation with constant coefficients के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ये हम लोग डिस्कस कर रहे हैं linear partial differential equation. यहाँ पर गौर करने वाली बात है कि जो पार्शियल differential equation है ना ही differential equation है, इस वजह से यहाँ पर डी की जगह हम लोग डेल का यूज़ करेंगे। आप लोगों को ऑलरेडी पता भी होगा, तो उसमें मैं बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए कुछ देखते हैं कि हम लोग आज इसका पार्ट वन है वीडियो का, तो आज हम लोग वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जहाँ पर सिर्फ कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालना होगा और बाकी हमें यहाँ पर वो पीआई उसका नहीं निकालने की कोई ज़रूरत है। तो इस वजह से ये क्वेश्चन मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगले क्वेश्चन वीडियो जो होगा उसमें हम लोग आपको पीआई भी निकालना बताएंगे। तो ये पहला वीडियो है, तो आप लोग प्लीज़ कॉपी पेन निकाल के जो भी मैं यहाँ पर पॉइंट्स बता रहा हूँ उस तरह के एक बार ट्राई करते रहिए अपने क्वेश्चंस को। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अगर हमने अपने चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको वीडियोज़ मिलती क्वेश्चन होगी ए वन ए टू, यहाँ पे कॉफिशियंट होंगे, लिखा है यहाँ पर विद कांस्टेंट कॉफिशियंट, मतलब इसके मल्टीपल में कांस्टेंट होगा, ये आपको मैं बताना चाहता हूँ एक, ठीक है।
इसी टाइप की हमारी रहे।
तो कांस्टेंट होगा, ये आपको समझ में आई होप आ गया होगा। कुछ सकता ना समझ में आ रहा हो, पर जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर आप ये बात ध्यान लीजिए कि डेल बाई डेल एक्स को हम लोग डी से रिप्लेस करेंगे और डेल बाई डेल वाई को डी डैश से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। कैसे हमको वर्किंग मेथड क्या है, तो सबसे पहला स्टेप यहाँ पर यह है कि, कि हमारी इक्वेशन कुछ इस शक्ल की होगी, एन टाइम होगी वो किसकी, तो d to the power n plus a one d to the power n minus one d dash plus a two d to the power n minus two d dash इसका होल स्क्वायर, इस टाइप की हमारी इक्वेशन होगी और equal to f x y होगा, ठीक है। समझ में आई बात। तो हम लोग सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, यहाँ पर डी की जगह एम रिप्लेस करेंगे और डी डैश की जगह वन वन लगाएंगे, ठीक है। तो हमारी इक्वेशन कुछ इस टाइप की होगी। अब आपको ध्यान होगा जब आप लोग पार्शियल differential equation, सॉरी जब आप लोग linear differential equation करते होंगे तो वहाँ पर जैसे आप लोग डी की जगह एम रखने के बाद वहाँ पर डी डैश नहीं होता था, बस यहाँ पर डी डैश है। लेकिन रूट्स निकालने में इस डी डैश का कोई रोल नहीं है, क्योंकि डी डैश की जगह हम लोग यहाँ पर वन रख देते हैं। तो यहाँ पर डी की जगह मैं एम रख दिया और डी डैश की जगह वन रखने के बाद हमारी इक्वेशन कुछ इस टाइप की बन जाएगी। इस इक्वेशन में हम लोग सॉल्व करेंगे, यहाँ पर हम लोगों के जो रूट्स हैं वैल्यूज़ निकल आएंगी एम की, और फिर यहाँ से हम लोग सी एफ निकालेंगे। अब अब यहाँ पर थोड़ा सा नया मेथड है। सी एफ निकालने के लिए यहाँ पर five one y plus m one, जो पहला रूट आपका आया होगा, ये एम की वैल्यूज़ कुछ आई होंगी m one m two so on, तो पहला रूट रखेंगे, plus five two y plus m two x, यानी कि एम टू एक्स जो एम टू दूसरा रूट आया होगा उसकी वैल्यू, इसी तरह सो ऑन। अगर आपकी एम थ्री आया होगा तो इसी तरह five three y plus m three x. अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि ये चीज़ हम तब अप्लाई करेंगे जब मेरे रूट्स सभी के सभी डिस्टिंक्ट होंगे, मतलब अलग अलग होंगे। एग्जाम्पल के लिए अगर एम वन एम वन है तो एम टू अगर टू है तो हम ये वाला सी एफ निकालने के लिए लगाएंगे। अगर मान लीजिए हमारे रूट आइडेंटिकल हैं, जैसे कि M one M one one है और एम टू भी वन है, तो क्या करेंगे, phi one y plus M one x plus x phi two y plus M two x, बस यहाँ पर मल्टीपल में एक्स लगा देंगे, इससे हमारा आंसर आ जाएगा। इसके बाद पी आई भी फाइंड किया जाता है, पर आज के इस वीडियो में उसका कोई रोल नहीं, इस वजह से मैंने नहीं लिखा है। तो आज के इस वीडियो में हम उन्हीं क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपका सी एफ निकालना होगा और कुछ नहीं इसके आगे निकालना होगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग यहाँ पर पहला क्वेश्चन लेते हैं, z upon del x square minus three del two z upon del x del y minus two del two z upon del y square. तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था कि डेल अपॉन डेल एक्स को रिप्लेस करेंगे डी से और डेल अपॉन डेल वाई को रिप्लेस करेंगे डी डैश से। तो इस चीज़ का यहाँ पर यूज़ होने वाला है। तो सब चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर हम two del z upon del x, तो इसको हम लिख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर डी होता है तो डी पर स्क्वायर है तो यहाँ पर डी स्क्वायर माइनस थ्री, इसको हम लोग लिख सकते हैं डेल अपॉन डेल एक्स और इसको हम लोग लिख सकते हैं del upon del z upon और two del two z upon del y square equal to zero. तो two d square minus three, del upon del x को यहाँ पर लिख सकते हैं डी और del z upon del y को d dash minus two d dash का square equal to zero. Replace कर देते हैं हम नेक्स्ट स्टेप में टू डी को एम से और डी डैश को किससे, वन से, तो minus two equal to zero. अब यहाँ पर आप लोग डायरेक्टली यहाँ पर श्रीधराचार्य फार्मूला लगा सकते हैं और आप उस मेथड से भी कर सकते हैं फैक्टराइजेशन पर। मैं आपको यहाँ पर चलिए श्रीधराचार्य से करा देता तो, तो minus nine minus four A C four upon two a minus three plus two nine plus sixteen upon four, तो minus three plus minus five upon four equal to, तो एम की वैल्यू एक आप जब प्लस लेकर चलेंगे तब कितनी आ जाएगी, minus three plus five upon four कितनी आ जाएगी, वन अपॉन टू, तो एक एम वन आपका आ जाएगा वन बाई टू। उसी तरह जब आप माइनस लेकर चलेंगे तो माइनस टू, तो एम टू की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू, तो एम वन आया one by two, M two आया माइनस टू, तो यहाँ पर हमारा सोल्यूशन बन जाएगा z equal to C F, और सी एफ ही आपका ये हो जाएगा phi one y plus one upon two x plus phi two y minus two x. समझ पाए? समझ गए होगे, आई होप आप समझ गए होगे। तो ये आपका यहाँ पर सोल्यूशन आएगा। तो अगर यहाँ पर आपको पार्टिकुलर इंटीग्रल मैंने आपको पहले बताया कि ये ज़रूरत नहीं है फाइंड करने की, तो इस वजह से यहाँ पर उसका नहीं किया, इस वजह से यहीं पर सोल्यूशन आ गया। अगर पी आई दिया होगा तो पी आई सॉल्व करेंगे आर एच एस में, तो मैं आपको बार बार बता दिया। तो चलिए एक और लास्ट क्वेश्चन लेते हैं, फिर उसके बाद इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं, ख़त्म करते हैं। तो एक है del four z upon del x to the power four minus del four z upon del y to the power four equal to zero. तो ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको, डेल अपॉन, तो डेल फोर जेड अपॉन आप इसको d to the power four और del four del z upon del y to the power four है, तो d dash to the power four equal to zero. अब डी की जगह एम और डी डैश की जगह वन रख देंगे तो m to the power four minus one equal to zero, तो m to the power four equal to one. तो यहाँ पर आपकी जो एम की वैल्यूज़ आएंगी वो आपकी चार वैल्यूज़ आएंगी, ठीक है। तो आपकी एम की वैल्यूज़ कितनी आ जाएंगी, चार आएंगी। तो एक आएगी वन, एक माइनस वन, एक आई, एक आएगी माइनस आई। आप सभी को पता है, इसमें मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सी एफ आपका कितना जाएगा, five one y plus x plus five two y minus x plus five three y plus I x plus five four y minus I x. तो आप यही इसका सोल्यूशन भी होगा। तो ये बहुत एक छोटा सा क्वेश्चन था, तो समझ गए होंगे, आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए एक और क्वेश्चन करके आपको बता दे दे रहे हैं। D cube minus six d square d dash plus eleven d d dash का square minus six d dash का क्यूब। मेरे हिसाब से इससे टफ कुछ नहीं होगा इस एक्सरसाइज का क्वेश्चन, तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे लिए। तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, डी को डायरेक्ट यहीं पर रिप्लेस करे दे रहे हैं एम से, plus eleven m minus six equal to zero. तो अब आपके इसमें ऐसे रूट्स आप यहाँ पर एम की जगह वन पुट करते हैं तो देखिए आ रहा है क्या कुछ, देखिए तो वन पुट करने पर one minus six plus eleven minus six तो माइनस ट्वेल्व, और ये जी हाँ वन पुट करने पर यहाँ पर हमारा बन रहा है, तो इसका एक रूट हो जाएगा एम माइनस वन। तो अब चलो हिट एंड ट्रायल मेथड से इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो m cube minus six m square plus eleven m minus six, मैं एक एक स्टेप आपको करके दिखा रहा हूँ। तो एम स्क्वायर से करेंगे तो m cube minus m square, तो माइनस प्लस, तो minus five m square plus eleven m. फिर हम लोग क्या करते हैं, माइनस का फाइव एम से करते हैं, तो माइनस का फाइव एम स्क्वायर प्लस कितने टाइम जाएगा, फाइव एम जाएगा, माइनस माइनस, तो इलेवन इलेवन माइनस फाइव कितना आ जाएगा, ten nine eight seven six M आ जाएगा। तो सिक्स एम माइनस सिक्स, तो यहाँ पर अब हम लोग क्या करते हैं कि प्लस सिक्स टाइम अगर कर दें तो देखिए यहाँ पर हम लोग अब यहाँ पर सिक्स एम माइनस सिक्स और ये डायरेक्टली यहाँ पर कैंसिल होकर ज़ीरो बन जाएगा। तो एक आया आपका रूट एम माइनस वन, एक आया m square minus five m plus six equal to zero. Simple यहाँ पर हम लोगों ने कुछ नहीं किया, हिट एंड ट्रायल जो कि आप सिक्स फोर्थ जो आप जिस भी क्लास में एट्थ नाइन्थ में जिसमें भी सीखा हो उसमें ये नाइन्थ मेरे हिसाब से सीखा होगा आपने, तो ये एट्थ और नाइन्थ में आप इसमें करते हैं, उसमें बताने की ज़रूरत ज़रूरत नहीं। तो एक आया आपका एम की वैल्यू वन और एक इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो एक आपका एम वन आएगा, एम वन वन आया, एम टू आएगा आपका कितना आ जाएगा, एम टू आएगा टू और एम थ्री कितना आ जाएगा थ्री। तो सिंपल सा आप उसी वाले में सोल्यूशन में रख देंगे z equal to five one y plus x plus five two y plus two x plus five three y plus three x equal to जो भी है। तो ये आपका आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया, तो आई होप आपको समझ में आया हो, और अगर आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर देना। अगर आपको थोड़ा भी समझ में आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आप लोगों में से कई लोगों ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा, तो उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स में। और अगले वीडियो क्या आप किस टॉपिक पर चाहते हैं उसे भी बता दीजिए, और इसका जो पार्ट टू है वो जल्दी आएगा, तो प्लीज़ कमेंट करिए आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.